cud does the और यहन की वीडियो काफी सद लग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हुकि जो हमारे कपड़े के कलर फेड हो जाते हैं या एक से दो तिन बार की धुलाई में हमारे कपड़े का रंग कलर निकल जाता है तो उसको हम कैसे बचा सकते हैं निकलने से कैसे रोक सकते हैं यह वीडियो काफे जादा स्पेशल भी है क्योंकि यह बहुत जादा रिक्वेस्टीड वीडियो थी क्योंकि मैंने आपके साथ एक पहले भी वीडियो शेयर की थी कि हम अपने कपड़े पर डाई कैसे कर सकते हैं और उसमें बहुत जादा कमेंस में उससे पूछा था कि हम अपने कपड़े के कलर जो कि निकल जाते हैं उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं तो आज मैं आपके साथ यही रेमिडी शेयर करने वाली हूँ कि हम अपने जो हमारे कपड़े के कलर्स निकल जाते हैं तो उसको हम कैसे रोप सकते हैं निकलने से अब देखिए यह मैंने अभी दुपट्टा लिया हुआ है क्योंकि हमारे सूट के कलर अगर ना भी निकले तो आप अपने किसी भी ताइप के फैब्रिक पर यूज कर सकते हैं इसको अगर कॉटन पेब्रिक, शिफोन जॉर्जट तो आप उसके साथ ट्राइ कर सकते हैं आपका कलर नहीं निकलेगा क्योंकि मैंने भी एक त्राइक हुआ थे तभी मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं और यह जो मैंने तुपट्टा लिया हुआ है उसका जो फैब्रिक है म अब हम इस पर अपना वह मैथटर ट्राइ करेंगे और मैं आपको दिखाती हूं कि आपको अपने कपड़ का निकलने से कैसे रोकना है तो आइए स्टार्ट करते हैं और मैं एक चीज और वता दू आदू आपको कि यह मैथड़ आपको हमेशा अपनी फर्स्ट टाइम की दु तो आपको तभी वो ट्राइ करना है अगर आपने दो तिन बार कपड़ा अपना धूल दिया है उसके बाद अगर आप इसको ट्राइब करेंगे तो वह वर्क नहीं करेगा क्योंकि आपने पहले इसको धूल दिया है वह वी डिटर्जेन के अब अगर फर्स्ट तैम अपने आपको यह गरम करना है जादा गरम नहीं करना तो अब मैं इसकी फ्लेम ओन कर दूंगी और अगर आपको जैसे कि अपना कुर्ता या साड़ी का कपड़ा जो कि बहुत जादा बड़ा होता है तो पहले आप किसी छोटे बरतन में उस पानी को गरम कर लिजे और फिर बकेट साथ मैंने इसमें पीसा हुआ है फिटकरी फिटकरी यानि एलम तो अगर आपको एलम नहीं मिल रहा है तो आपको सॉल्ट इसमें डाल कर केवल आप सॉल्ट भी डाल सकते हैं देखे सॉल्ट एक बहुत ही में इंक्रीडेंट है आपके कपड़े के कलर को फिक्स करने के अब देखे पानी जो है वो गरम हो गया है तो गैस को हम बंद कर देंगे अगर आप इस मेथट को किसी बड़े कपड़े यानि की साड़ी पर इसे ट्राई कर रहे हैं तो आप यहां पर तीन से चार चमच तक नमक डालिए और अगर आप किसी कुड़ते पर ट्राई कर रहे अब इस पानी को हम एक बार हाथ से चेक करके देख लेंगे कि यह कितना गरम है तो मुझे यह थोड़ा गरम लग रहा है जादा इसलिए में इसमें थोड़ा सा और पानी एड़ करूंगे और यह जो हमारा नमक है इसको भी मैं मिक्स कर दूंगी डाल दूंगी तो देखें इस पानी को मैं ने हलका गुंपुना इतना पानी था के देकिए इस पानी को पूरी चूनी को फूरम चेक कर देना है और करीब 15 मिनेट के लिए आपको इस बरतन में इस कपड़ देना अब मैं मिलती हूं आप से 15 मिनट के बाद 15 मिनट हो चुके हैं और अब इस चुन्डी को हम देखिए इस तरह से बिल्कुल अलग कर लेंगे निचोड़कर और अलग बड़तन में निकाल लेंगे तो देखिए तुपट्टे को हमने बिल्कुल अलग करके रख लिया है और देखिए हमारे तुपट्टे में से कितना जादा कलर निकला है आप देख सकते हैं और अगर हम इसको डिटर्जेन से सिधर वाश कर देते तो हमारा जितना भी कलर था वह फेड हो जाता हमारी चुन् आपको केवल इसे नॉर्मल वाटर से वाश करके इसको सुखा देना है और आपको इसे दूप में नहीं सुखाना आपको इसे च्छाओं में सुखाना है अपने सेकिंड टाम जब आप वाश करें अपने तुपट्टे को यह आप जिस कपड़े कभी कलर प्रिजर्व कर रह तो देखिये अपना नॉर्मल वाटर ले लिया है और इसको कुछ भी गरम नहीं कराणा इसको हमने केवल नॉर्मल जो हमारा पानी होता है वही लिया है अब इस तुपट्टे को हम अपने पानी में डाल देख़िये इसको आपको ऐसे ही नॉर्मल वेटर में दो जाल देन इसी तरह से निचोड कर छाओं में सुखा देना है और यह देखिए अभी भी हमारा कुछ कलर निकल रहा है तो आप इसे एक से दो बर और अगर इसी तरह से निचोड़ेंगे तो आपका कलर बिल्कुल आपका पानी बिल्कुल वाइट हो जाएगा उसके बाद आपको इसे ध दूप में सुखा दूंगी दूप मनें च्वडाओं है तो आपको से अभू जीदोे को सुखा कर प्रेस करके रख लिया है वर जितना पी कलर निकल न जोग आप इसका कलर नहीं निकलेगा ईटेर जेंसे इसका पूरा कलर निकल चाता है और यह एक्डम फेड हो जाती है त पांच से साथ मिनट लगेंगे आपके और आपको जो फैब्रिक है वो हमेशा के लिए प्रिजर्व हो जाएगा अगर पसंदाट प्लीज इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रिंस के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी ये मेथट पता चले और उनके कपड़े हमेशा नए जैसे बने रहें सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देंग बाँ बाँ शुदा आपको